रादे रादे जैसरी किष्ण जी बीना जी की किचनवे आप सभी का स्वागत है तो आज बनाएंगे हम बाजरे की टिकिया तो इसके लिए हमने ये बाजरा ले लिया है ये तिल ले लिया और ये ले लिया गुड़ तो हमने यहां एक बरतन ले लिया है और यह बरतन में गुड़ डाल दिया और यह पानी भी डाल देते हैं इसमें हम जिसमें गुड़ डूप जाए ज्यादा पानी नहीं डालेंगे हम बस अब से गैस पर तो गुड़ में वाल आ गया है यह तो गुड़ घुल गया है अब हम गयास बन कर देते हैं अब उसको ठंडा होने देते हैं गुड़ को ठंडा होके उसमें आटे में डालेंगे तो गुड़ को हम चान लेते हैं अच्छे से और इसे एक बड़ी चमस से मिलाते रहेंगे हम और यह तिल भी डाल देंगे इसमें यहां पर आप यह जो बचाया यह भी चान लेंगे गुड़ का पानी यह कुछ भी निकला अच्छे सब्सक्राइब थोड़ी देर में ठंडा होके यह एकदम सही हो जाएगा यहां पर हम थोड़ा सा गी डाल देते हैं देशी एक चमज भरके इससे कुरकुरी और खस्ता होएंगे यह टिकिया और यह इलाइची पॉडर भी डाल देते हैं यहां पर खुशबू के लिए और टैस्ट भी बहुत अच्छा हैगा अच्छा से मिक्स कर लेते हैं तो आटे काव हम हाथों की साहता से सही कर लेते हैं और यह बाजरा गाटा बड़ा आसानी से बजार में मिल जाता है मेरे पास थोड़ा सा बाजरा रखाता है तो मैंने बाजरा मिक्सी में पीस लिया इसको देखो कितना मैंने पानी डाला इस सारा इसके अंदर सोग गया और यह बाजरा का आटा थोड़ा सा मोटा मोटा ही होना चाहिए जब इटिकिया बहुत अच्छी बनती हैं अब हम टि इस तरीके से हम लेंगे आटा और ऐसे बना बना के कड़ाई में डाल देगे यह देखो बुलकोई बड़ी न चोटी मोटी न पतली कुरकुरी होनी चाहिए यह तो मने गयस पर कड़ाई रख लिया अब इसमें डाल देते हैं ओयल गरम हो गया गया इसका फिलेम कम करके रखें और यह हम दिखाते हैं यह तेली की सायता से ऐसे बना लें अगर चिपके हैं हतेली पर तो पानी का हाथ लगा लें ज़रा संद्स इस तरीके से मैं ढालती जाओंगी सारी टिकियां और हम इस तरीके से इनको बेगा टिक कितने अच्छी फूल यह टिकियां देख ना कितनी अच्छी सिखी है ये, बहुत अच्छी फूली है, टिकी है अब इनको निकाल लेते हैं कम गैस परी सेगना इनको, क्योंकि अंदर से कच्ची रह सकती है मैंने गैस का फ्लेम कम कर रखा है और ये सर्दी में ही बनती है, बाजरे की टिकी और इन टिककी को महिना 15 दिन रखे खा सकते हैं इतनी टेस्टी टिककी बनती है है ये बाजरेगी टिकियां बन के तैयार हो गई है बाजरेगी इन्हें कोई टायम नहीं लगा बहुत जल्दी से बन गई हैं ये और इतनी खस्ता बनी है नहीं है बहुत ज्यादा कितनी बढ़िया बढ़िया देखो, आप भी इस तरीके से बना सकते हैं, और खा सकते हैं, और महिना पंद्रे दिन स्टोर करके रख लीजिए, बहुत टेस्टी बनती हैं ये, और इसके हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, सेर करना, सस्क्राइब करना, और बत कमेंड बॉक्स में ये, हमारी टिकियाँ कैसी लगी? आपको बाजरे की, एक बाज जजरूर ट्राइ करना, ये सर्दियों में ही बनती है, और खाना, खिलाना, और बणाना, और ये टिकिया, आप बाजरे की बनाई हैं, तो हम भी उनाई हैं, दो फैं गुड़ की बनाई है झाल